बच्पन से सुना है, सम्विधान में भी लिखा है कि भारत एक धर्व निर्पेक्ष राष्ट्र है और मैं इसी राष्ट्र का एक शहर हूँ, जिसका नाम कभी महबबत नगर हुआ करता था और महबबत नगर में हर मजभब के और हर फिक्रे के लोग प्यार महबबत से मिल चुल कर रहा करते थे वो लोग सिर्फ एक ही धर्म जानते थे, इंसानियत और देश प्रेम भाई चारा इतना गहरा था कि शिवालयों की घंटियों में अजान सुनाई देती, और इबादत गाहों में आरती की नाद लेकिन बदलते दोर, बदलती सियासत और सिमटती इंसानियत की वजह से महबबत का नगर अब सिर्फ मुझफर नगर रह गया और फिरे इक दिन कुछ ऐसा हुआ अरे, जू क्या करने भाई, अरे, अरे, ता लेके जाने मुझे, अरे, अरे, चोड़ा, चोड़ा मुझे मुझे तार अर्ड तार एभार दोगुष्टे अरश काँ अरुट मेरा एस भीड में हैं था इस बाइब। यह लोग मुझे यहां से क्यों लेके आ गए बेर्णबाद जैसे लेक आते हैं फुपा लग गए तुमारा हैं मुझसे कोई भूल हो गई है क्या बूल नहीं करतूद करतूद और ऐसे करतूद पर तो गोली से उड़ा दें स्वीट मैं पता नहीं तुझे यह है वह करतूद देख अब जट्ते फैसला कर ले अंगुठा लावे है यह दू तेरा सर इस कोल्लू में अगर यह सबीन मैंने तुम्हारे नाम कर दी तो हम लोग खाएंगे क्या भगवान के लिए माफ कर दो हम लोग तबाह हो जाएंगे पर बाद हो जाएंगे तो आपको ओन से तेरे मंगल गरे पर जाज खड़े हैं पैसे ते रहते तजे तुन ने लिये नी वैसे भी साल दो साल बारिस ना हुई तू फासिक आगे मरेगा या गोली मार लेगा लेकि तेरा ही इंतिजाम कर रहा हूँ अरे बस भी कर बेटा इसे ऐसे ही पीटता रहेगा और इसकी साज निकल गई तो फिर क्या कर लेंगे हम भीम सिंका तुत्ता है ये आग पर तोड़ने से ना माननेगा जिसके घर पे जवान लोण या बैठी हो उसे ऐसे मारा पिट्टा करत हैं क्या जाओ इसके लॉंडी को ठाक लाओ फैर वोही पत्तमी जी वाली भासा हमेशा ठालाओ कपड़े फार दो रेप कर दो भाई जद से लेके आना ट्रेक्टर कर बिठा के रुक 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 बगवान के लिए रुक जाओ मैं तुम्हारे के हाँ चोड़ता हूं तुम् बड़त ऍध को तुम्त है दोड़ ऒाहा ओैस कर बाख स्ट Qण horrific मित भाले वाले वाले दोलहा है कर दोद्ग है प्रयां पर म करें कर दो प्राइम से अ प्राइम यह अटो अटो पीच आटो पीच आटो पीच आटो बहुत बुरा हुआ भाई बहुत भला आदमी था महुन लाज मेरी बहुत इज़त करता था पर यह हुआ तो हुआ कैसे यह तो तुझा ही पता होगा मैं जोच्छी हूँ या मैं फरिस्ता हूँ मतलब क्या है तुम्हारा कहने का क्या कहना चापते हो तुझे मोहनलाल की जमीन चीए थी ना अच्छा ऐसे तो पाकिस्तान को कश्मीर चाहिए दे दिया हिंदूस्तान ने और आपके जानकारी के लिए बता दू छे महिन ने पहले ही मोहनलाल बचारा मुझे अपनी जमीन दे चुका कागजाद दिखाऊं परधान है आप गाओं के जिम्मेदारी बनती है आपकी कुछ अरे ऐसे कैसे कोई भी आत्मत्या कर लेगा गाओं में ये हाथी वाड़े दांत हमें मत दिखाई हो जोदा सिंग मैं तुझे आज से नहीं जानता इतना ही पता है तो अपनी उकात में रेके बाद कर नहीं ते परधान गिरी निकानने में ज़दे देर नि लगेगी मझे पुलिस का काम है पुलिस अपने आपने मतालेगी पुलिस भी तो आपकी ही जेव में रहती है जोदा सिंग जी हमारी जेव की तरफ जहां करने की कोशिश मत करोगे हम सिंग जी हमारे पास तो और वी बहुत लंबी लंबी जेव है पुलिस को इतना बड़ा थाड़ा चोटा पड़ रहा है क्यों किसी के जेम में रवेगी आप भी परदान होके ऐसी बाते करो के तो गाओ वाले क्या खाक इच्छत करेंगे हमारी अरे चलो वई चलो जलो पुलिस आगी चलो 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 आगे चलो आगे बड़ो ए रोक रोक दिखना रहा है चेकिंग चल रही है अरे जहां यह जोधा सहाब का ट्रक है जाने दो चलो चलो आगे बड़ो अरे समझाईए सर इस पागल को जोधा सिंक ट्रक को रोक रहा है अरे नहीं नहीं वर्दी पहनी है चमक तो मारेगी थोड़ी महली होने दे अपने अपनायन पर आजाहेगा सही का है सर सही का जारे इसे दिखा अपनी वर्दी की चमक है रोक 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 तुझे देखने रहा है चेकिंग चल रही है किस बात की चेकिंग चल रही है अब तेरे को भी बोलना पड़ेगा किस बात की चेकिंग जानता नहीं है क्या मुझे तो मिताब बच्चन है जो तुझे जानू मैं अमें ताप बच्चन तो नहीं हूँ लेकिन तू चुलबुल पांडे बनने की कोशी ज़रूर कर रहा है अले क्या बात है? क्या मुगत्मा चला रख्या है? सर मैं सिर्विस से ये पूछ रहा हूँ कि किस बात की चैकिंग चल रही है दरासल मैं हाके प्रधान भीम सिंग्जे का बेटा हूँ तो सलूट करू तजे या तेरी आरती उतारू और तेरा बाप प्रामिनिस्टर है? सबर से साम तक बहुत देखें ऐसे प्रधान वर्धान चल लैसे दिखा आपने ट्यूटी पे शराप पी रखिये मैंने तो चाए बोली थी यह दारू ले आया क्या करूं पीनी पड़ी क्यों सस्पेंट करवायागा लैसने तिखा अरे लैसनस दिखा दे तो यह जो दिया था यह मेरी शादी का काड़ था क्या तूने देखा इसने कुछ दिया और तूने देखा नहीं साब लैसनस भी ना है तो गाड़ी के पेपर दिखा दे हैं लैसनस भी ना है गाड़ी के कागजात भी ना है और उपर से पुलिस को कानून ज़ड़ रहा है अरे आदो इसकी गाड़ी जप्स कर ले जी आज इसको घर पाइदल जाने दो तूने ओंड्यूटी इसकेटर पे हाथ उठाया मैंने हाथ उठाया उठाया क्या हुआ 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 है पर आपकी वर्दी भी उतरवा सकता हूं लेकिन क्या है ना हमारे मुझफर नगर में कुट्टों के पेट पे लातनी मारी जाती है सर ये कुछ जादा ही कानून जाने है जानून कुछ आने है और ये ना जाने है कि इसका अंजाम क्या होगा सलाम ओए बदमाश क्या आल है तेरे ठीक हूँ बया देख में तेरे लिए क्या लाया तड़ाएंग इफ बाओ जी नमस्ते आजा जीता रहा है बहुत देर लगा दी आने में अरे बाओ जी आपको पता तो है रस्ते इतने टेड़े मेड़े आना ताइम लग गया तू जल्दी से हाथ मुदो ले, मैं तेरी लिए देशीगी के घरमा घरम पराठे बनाती हूँ सच्छी, बहुत भूख लग रही है, चलो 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 अंदर चलते है और बेटा, कैसा चल रहा है तेरा वो शूटिंग का कोर्स बस बाओ जी हो, 500 मीटर रेंज का कोर्स तो कम्पलीट हो गया है अब तीन मेने बाद नैशनल से हैं, उसी की चैंपेंशिप की तयारी कर रहा हूँ क्योंकि पार्टिसिपेट करने वाला हूँ अब यहां आ गया तो तोड़ा, यहां का भी धंदा देख और अपने अर्जुन को देख, तीन बाद वर्ड़ चैंपेट बनके अपने देश का नाम रॉषन कर चुका है अब मैं चाहूं कि आने माले औलम्पिक में तु भी निसान्निबाजी का रॉषन कर है और अपने गाओ का अपने देश का नाम रॉषन करे यो गर्दन हिलाने से काम नहीं चलेगा जी तोड मेनद भी करनी पड़ती है करूगा ना बाब जी बिल्कुल करूगा अमा वसी मिया कहां गाया हुए यार भाई जान पंप ठीक करा रहे थे पंप ठीक करा रहे थे यार पिछ और अरे देव जी बाओ जी ये दूर बीन को आखों पे लगागे क्या देख रहा है भाई नहीं नहीं वो फसल देख रहा था पकर तयार हो गई है ऐसे समय में फसल को संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है सिर्फ संभाल संभाल लियो कटाई की मत सोच लियो अब जी बाओ जी अमा वसीम मी या एक बात बताव या अपने गाओं में ढंकी बस सुभीता तो है ना फिर ये मेट्रो कब से चलने लगी अरे ट्रैक में लड़किया आपका हूमर भी गजब का है देव भाई ये मेट्रो ना है तो ये तो सरकार की योजना है अच्छा मतलब सरकार भी अब दिल लगी पर हुतर आई है ना ना ये तो यूपी पुलिस में लेडिस की भरती चल रही अच्छा अच्छा उसी की प्रेक्टिच चल रही होगी बस तो एक काम कर चल साथ में चल मेरे अंधा है दिखाई नहीं देता लगता है इसको सुनाई भी नहीं देता है ना जी जब से इनको देखा है दिखाई देता थे सुनाई देता है पत्तमीस है हमारे पीची पीची क्यों आ रहे हैं आ जी आप लोग मेरे आगे आगे चल रहे हो अच्छा जादा स्मार्ट बनने की जरुरत ना है छोड़ो यार जाओ नाजी ना लेडि़ी सफर्स जी ओए तू तो इसी गाउं का है ये किस गाउं का है अच्छा नाम क्या है तेरा देव म इतने मवाली पड़े हैं, इसकी ही कमी थी ओ जी मवाली ना हो मैं, ग्रेजएट हूं ग्रेजएट इट्टा मैं पूरे 10,000 रुपे दे के पास हूँ हो मैं तभी तो इतना होश्यार है तमीज भी नहीं है बात करने की हाँ, तो तुमने कुण सा लाग दो लाग दिये मैंने कोई पैसे वैसे नहीं दिये अपनी महनत से पास्कती आई हूँ महनत? ना जी न, मैं न मानू हम सच बोल रहे हैं अच्छा, फिर नाम बता अपना सारा अच्छा, अच्छा, गाउं का नाम क्या है? गाउं मोर्ना अच्छा, पिता जी का नाम क्या है भई? रफीक हाहा सारा, इसे कुछ मत बताना बहुत चाला आगे अरे ये तो कोई अन पर भी बता देगा इसमें पड़े लिखे वाली क्या बात हो गई? एक काम कर अपना फोन नमबर बता अंग्रेजी में 978-700-483 क्या बात है? तु चल वहाँ सारा, चल अभे नमबर लिख लो फटापट भूल जाओंगा मैं 978-7 क्यों नमबर दिया उसे? अब तुझे नब बार बार फोन करके परिशान करता रेगा अएंदा इस बत्त में इसे बात करने के कोई जुरत नहीं है? और क्या जुरत थी उससे बात करने की? अरे मैंने कौन सा उससे असली नमबर दिया है? सारा इतनी भी बेकूप नहीं है कि किसी को भी अपना नमबर दे दे हलो, डार्डिंग, पहचाना हेलो, अरे ताओ गलती हो गई, रख रहा हूं रख रहा हूं फोन पहंगड, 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 ये कुन सी भाशा बोल रहा था? अच्छा, शेप गई मुझे ठीक है, अब आएगा मजा अरे क्या भाई, किसकी खयालों में खोया है यार, हमें भी पता दे, हम भी याद कर लेंगे होगी कोई शेयर की पलड़ी हाँ तो भाई, उसे भी लियाता, वो गाउं देख लेती, और हम उसे देख लेते अच्छा जी, अबे, तुझे देखके गाउं की लड़की तो क्या, बैस भी आना बोलेगी बाई सुनना, तेरी सैटिंग हो जाए न, तो उसकी सहली से न, मेरा विजगार करा दियो अच्छा जी, मतलब गाउं बसा नहीं, भिकारी पहले आ गए अरे सुनना, ये सब छोड़ ये बता, तेरी बात बढ़ी कि न बढ़ी देख भाई, पूछ रहा है तो साथ में चलना पड़ेगा उसके गाउं, सोच ले भाई देख सुन, जब भी चलना हो न, तो बस एक बाई बता दियो भाई, हम भी साथ चलेंगे, हमने कोन सा पाप किया भाई, अरे रुख जो यार, कोई लड़ने वड़ने नहीं जाना है, ना लड़की को उठाने जाना है, बस देखने जा रहे हैं, और टेंशन की ले रहे हो, मिलवा दूंका सबको, बबलू, रड़ी है न, एक दम, कल मिल लग रहा है, चाचा के कानों में भी कर्वी लग रहा है, और तेरे पैरों में लाग रहा है, इसे ही कह रहा है, चाचा, वो, रफीक मिया है, रफीक मिया, उनका घर, अच्छा, रफीक मिया, लेकिन बेटा, रफीक मिया तो यहां पांच है, अब किसका घर, उनको बोल, अब क्वें चान रफीख ने ना अच्छा रफीग खान दूर लेकिन बेटा रफिख फारत है अब से रफीख खाने सारा इसारा के जौनडल मॉंचा शद्धे कि सारा के अबुच आशचायब अचाचा सारा के अबू लेकिन सारा के अबू भी यहां दो है अब कौन सी सारा के उनको बोल वो जो बुजर्ग वाले है ना उनकी बात कर रहे हैं हम चाचा वो बुजर्ग अच्छा वो बुजर्ग वो बुजर्ग वाले लेकिन बेटा उनका तो इंतकाल हो गया वो तो अल्ला को प्य ओरे ले भाई हो गया काम कैसे भाई यह बच्चा बताएका बेटा इधरा अरे यार वो पच्च मन इसाल को बढ़ू नी बता पाया यह बच्चा के खांग बताएगा अरे भाई जो काम बढ़े ना कर पाय ना वो बच्चे कर जाए बेटा यह यह रफीक चाचा का घर कहाँ इजर जाके उदर जाके उदर। इख एले बिटा हो गया गव, जो लग रहा है पुछे पूरा। और तु ते। भाई, घर तो यही है। अरे भाई, पुरा आगे ले ले यार। आगे क्यों ले लूँ? जब जाना इस घर में है, तो आगे क्यों लूँ? बाई घर में जाना है मतलब अब मरवाएगा क्या बाई बीतर ने चले गए ने तक कट कई भार आउंगे अब तो हस रहा है बाई जो दीवार देख रहा है ना इन पर अपने पोस्ट छपे मिलेगा गुमसुदा के अब फट्टू जिग्रा नाम जैसी कोई चीज है के नहीं हां तुए काम करियो अंदर जाते टाइम अपना दिमाग साइलेंट मोड पर रखियो जो करना है मैं कर लोंगा ठीक है और हां यह अपनी आखों को ऐससे ऐससे मत करियो तरी भावी बुरा मान जाएगी आख शन असलाम वालेकूम चाचा वालेकम शालाम सब खहरियत या काम है बस चाचा वो अपे बैठना वो चाचा आपकी ज़्याओ हम कबारी है लेकिन देखने में तो आप कबारी वाले नहीं लगते अब भाई बढ़ों चालों निकल ले अब चाचा क्या है ना हम लोग प कबारी कैसे लग सकते हैं रह पड़ेने के वो तो नौकरी क्यों नहीं करते हैं कहां चाचा नौकरी अब नौकरी तो आजकर इन पॉलिटीशन के भाशनों में घूमके रहे यह बस आपको तो पता ही है हाँ ये बात तो ठीक है लेकिन मैंने तुमें पहले इस गाओं में द पॉलिटे हो चाचा एकदम सस्ताव टिकाओ नहीं चाचा वो मैं देख रहा था कि घर काफी अच्छा वोना रखा है आपने हाँ अच्छा अच्छा हाँ तुमें एक यह है और एक वो है हाँ हाँ चाचा ये ये तो ठीक है मैं मैं कह रहा था कि कुछ और रखा है घर में कुछ मतलब इसके अलाबा ये है हाँ ये कुछ है कितने की है अरे कितने की क्या दीस दुजार के ले लो पूरे मोड़ना में ऐसी चीज नहीं मिलेगी कि दिखने में तो अच्छी है धूर्टिफुल है जी तो क्या दोगायो बेटा अ चाचा इसका तो कुछ भी ले लो आप अरे इसके लिए तो मैं खुद पिक जाओंगा अरे चाचा इसका मतलब है दिखने में अच्छी है तो नस्ल की एच्छी होगी अच्छी नसल? बहुत अच्छी नसल की है इसकी माँ तो इससे भी ज़्यादा खुम्जूरत है बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी बेटा जी अबू तीन कब चाहे लाओ जी अबू चलो माँ दिखाता हूँ उसके तीस ज़ार जादा नहीं माँगे मैंने ये उसकी माँ है माँ? किसकी माँ? हाँ, उसकी माँ है ये उसकी माँ है यहाँ, चाचा आप भी पांच वक का नमाजी, मेरे यकीम भी करते आप बतलब आप ये कहना चाहरे हो कि ये उसकी माँ है हाँ हाँ भई अरे मैं ही तो लाया था इसे मेरे सामने ही तो बहिया यह है अरे यार मुझे नहीं लगता ठीक है ये चेमाल गोटा इसकी मुहपत को ऐसा उतारेगा कि जिन्दगी में कभी इस चोखट पर कदम नहीं रखेगा चाचा, तीन का टोटल कितना हुआ? तीनों को मिला के पचास हुआ दे तो पचास हाँ तो इस वक्त हमारे पास नहीं है चाचा जाए आप काम किजिये आप अमना फोन नंबर दे दीजिये हम कॉल कर के आ जाएंगे और अपना समान ले जाएंगे मेरा फोन तो खराब हो गया है मैं अपनी बेटी का नंबर दे देता हूँ कागज है पीपर देना ये लो बेटा नंबर नंबर की क्या सरुवत है अबू इन्हें ये तो कबाड़ी है गाउं में आते जाते रहते हैं सामान लेना हो तो घर पर आ जाएंगे ठीक है बात तो सही है ये अबू की है बिना शक्कर वाले चाए लीजिये ना अच्छी है चाए क्या लग रही है अच्छा पी ले पी ले फिर लगेगी भाई जैसे आये थे वैसे अगर जाना है न कब रखते और निकल ले अबे मोहबद की चाय है मोहबद से पीएंगे भाई ये मोहबद की नहीं आफ़त की चाय है कब रखते वरना जाने की हालत में नहीं रहेगा मेरे हाथ की चाय अच्छी नहीं लगी नहीं नहीं अच्छी है ना यह तो पागल है, इसकी शकल ही खराब है, देखो, अरे इसे तो गौव की जलेबी भी कड़वी लगती है, मैं फी रहो ना जहाँ पना एक को पाहर मगा दूँ ने ने बस अब चलने का समय आ गया है खाना खाके चाहिएगा अच्छा चाह बहुत है ना अच्छा च्छा तो चलते हैं आपनो तो सोच लेना डील के बारे में जी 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 मिलते रहना जी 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 अच्छा पानी की बॉटल तो लेते जाओ, रास्ते में काम आएगी इस जोधा सिंग ने तो हमारी जमीने हडप करके हमारे साथ वो काम कर दिया है कि इधर पड़े तो कुआ उधर पड़े तो खाई अरे ऐसे कैसे जोधा सिंग आप लोगों की जमीने हडप लेगा अरे भाई, जमीनों के कागजाद आप ही लोगों के नाम पे है ना तो फिर और वो पटवारी पैसे लेके सारी जमीन जोधा सिंग के नाम पे चाला देता है अरे, आप लोग के काम कीजिए आप लोग कर लिहां आजाईए मैं आपके साथ खुच चरूँगा और हाँ, आप लोग अपने जमीनों के कागजाद साथ में ले के आईएगा ठीक है? क्या शादी थी? बैए ऐसी शादी अमने अपनी जिंदगी में ने देखी खाना? बैए खाने का प्रोगाम बड़ा ही मज़ेदार था वो ठाक या मुर्ग मसालम बैए खाके मज़ा ही आगे हमें तो पटवारी जी अगर मज़े की बाते खतम हो गई हो तो ज़रा काम की बाते कर लें तिवारी जी पटवारी जी ये जो जमीने आपने गैर कानूनी तरीके से जोदा सिंके नाम चड़ा रखी है ये दरासल इन गरीब किसानों की है आप चाहे तो पेपर दिखा सकते हैं ये देखी ये जमीने तो इनकी है तो क्यों परशान हो रहा है अरे तेरा कुछ अपना काम है तो बता, मैं करता हूँ अरे इनका क्या है मैंने पता नहीं कितने किसानों की जमीन पैसे लेकर जोदा सिंग के नाम कर रखी है और आगे भी करूँगा समझे अरे पत्वारी जी आगे कावदा अभीज से क्यों कर रहे हैं अप क्या करेगा जिक्ता कर जिसरे करनीे कर ये जह पार ने आरी आरी है इसके लिए ये पाइपास बनभा देता हो तेरे रेटेर्मेंट की प्रॉलम भी सॉल हो जाएगी बड़ा दू क्या जबना करियो एक रास्ता और है क्या सुड़ेगा देखाईयो बबलू ले बाई तावू देख मैंने पता ने कितने किसानों की जमीन पैसे लेकर चोजा से लेकर बाइक कते हीरो लग रहा है और आगे मिलेंगे तो के होगा बाइक कती सुपरस्टार बन जा अब योई जोधा सिंग के कुट्टे ज्यान से सुन दो अप्षण है तेरे पास या तो इन किसानों की जमीन वापिस कर दे नहीं तो जोधा सिंग के साथ जेल में जाने के लिए तेयार हो जा आई बास समझ में आई क्या अर सुन तीवारी को कॉल कर लियो वेट कर रहोगा तरे कॉल का अरे बएपटवारी एक बात और अपनी ना सही कम से कम इन की इज़त तो कर ले जी जानता है कौन है ये जी वो अब बगास सेंग शलूट बार अब जी सर्वागा जी यही है परदान जी का बेटा देव मलिक जो पटवारी को धंकाने गया था आज कल काउ में बहुत भड़ड़ा राही है गाड़ी लगा इसके सामने जी सुनाय कल तू पटवारी को धंकी दे का आया है है तुझे क्या लगता है तेरे गणे पे जमीन वापस कर देंगे हैं या पुल्या देख रहा है इसमें तेरे जैसे घणे काटके बाद यह आज तक खबर ना है भाईया जी ठोक दो क्या इसे अभी बोल रहा हूं ना नहीं तो पिठोक देना मुझसे उलजमत नहीं तो यह दुश्मनी तुझे अच्छे गुंडे महेंगे और सस्ते की बाते नहीं करते यहां तेरे बाप का राज नहीं चल रहा है जो जब चाहे जिसकी चाहे जमीन हड़ाप लेगा हाँ बापू दो मिलट मारा हूँ अभी तेरी किसमत अच्छी है जल्दी में हूँ फिर मिलेंगे सोचा था प्यार से कोई रस्ता निकलाएगा लेकिन अब लगता है कि मुझे मेरा ही कोई रस्ता निकालना पड़ेगा तुम लोग यह रोको मैं जा के देखता हूँ जा रस्ता निकलाएगा रेखता है कि अवस्ता निकला निकलाएगा और है छुम में जा है बाप यह जाइब यह seconds आ़ेगे कि अभाना थेखता है कि अभाना थेमेंगे अंदर कहा रहा है तेरे अब बाप की जमीन है क्या हाँ बाप की है अपना ताम जाम लो और निकलो यहां से हाथ पहर की सलामती चाहता है तो चुप चाप निकल ले पहरा है क्या चाहल निकल कि अखए हम जो कि थ GC हाल ऑेज़ कि अच्ट प्रस्ट कि अखए कि अच्ट कि अच्ट कि अब शर्फ़्पन कर दो फुट नएंग। कि अज़ एंव प्रेवी अवार सक्षी कर दो कि अज़ कर दो ऑश्टी हवार क्षी कर दो क्वार तो क्वारि तुडार कि अज़ लगके टbowेंस लांस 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 अजए इंए लाँ लाँ लांस झाल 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 कर दो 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 जोदा सेंग, अपने इन कुत्तों को संभाल के रख, अरे कितनों की हट्डिय तुड़वाएगा तु, उस तो रख बचा के बाद के लिए, और वैसे भी मैं या लवने ना आया, सिर्फ समझाने आया हूँ, तो बारा अगर इन किसानों की जमीन पे आख उठा के देखाना, आखे निकाल लूगा तेरी, और भई पटवारी, इधर आई हो, तु, इससे मदद मांगने आया है, है, अबे ये खुद को बचाएगा, ये तेरी मदद करेगा, जिन्हे तु साथ ले के आया है न, ये तुम् इसलामी की आदात हो गई है, हाथ दिशे करो, अरे तुम्हारे इसी कम्सोरी की वज़े से ये अपने आपको ताकतवर समझ रहे हैं, ये लोग, हाथ जोड़ने हैं न, ऊपर वाले के सामने जोड़ो, इन हैवानों के सामने नाई, सोच ना भी मत, ज्यादा ओवर स्मार्ट आपदमन, शहर में कभूतरी उड़ाता, मैं, निशाने बाजी करता हूँ, दुबारा कलागरी दिखाई न, तो बाथे पे तीसरी हाँ बना दूँगा तेरे, आई बास समझ में, तुझे कितनी बार समझाया रहे हैं, अतियार पे जब भी हाथ डालते हैं, तो सामने वाले को खतम करने के लिए डालते हैं, देख भाई, जोदा सिंग, अपने इस पिल्ले को भी समझा ले और तू भी समझ ले, ये जो समीने अड़ अपने की कुंडा कर दी कर रहे हो ना, या तो इसे छोड़ दो, या ये गाउ छोड़ दो, वरना दोनों का जीना आराम कर दूगा भाम है, राम राम, राम, राम राम, राम राम, बभापुई साप के बच्चे का मुँअ ये ही कुछ ना था, हां दो चार लोगों को लेकाया है, कल को पूरे गाउं को लेकाया, बस, ठीक है हमने तो कड़ली बदम सी, कड़ली बैठ की, ्यालर बैट्टे, नही नही जव कि फियर कभी तकलीम नुहोगी यह अगर भाई अपना तो आज कलना चाय पिणे का मनी नहीं करे क्यों भाई क्या बात हो गई भाई बूल गया वो दिन अरे हाँ भाई जमाल गोटा क्या बात कर रहे यार इधर नहीं उदर तेरा जमाल गोटा अरे कहा जा रही हो मेरी जान, ओ बिजली बंग, कुछ तो बोल, अरे कैसे बोलेगी, लिपस्तिक गराब हो गई न, तो किसका मज़ा ही चला जाएगा, भया जरा रोकना, छोड़ना सारा, क्यों गुंडे ममालियों के मूँ लग रही है, मूँ न लगे, उसी का तो इलाज कर जरा नस्दीक आना, लो अभी आया, क्या कर रही है सारा तो, चोड़ ला, मरता है मुझ पे, मा मेरी जान, जरा नस्दीक आना, यह थपड बहुत महंगा पड़ेगा तुझे, अच्छा, इधर आ, चलो भया, बस भया इधर ही रोक दो, बहुत अच्छा किया जी, आपने इन लफंगों के साथ में, अरे, मुझे गुस्टे से क्यों देख रहे हैं, चलो देख लो, देख लो, अब इश्क क्या है आपसे, इश्क बाजी में इतना तो एडजेस्ट कर लेंगे हम, इश्क बाजी, तुम से, शकल देखी है कभी अच्छी की अब तक, माई डियर, आश्की दिल से की है, पेट से ने, जो जमाल गोटे से निकल जाएगी, चल, फाइनल करते हैं, खुले चौक में, सब के सामने, सीना ठोक के बोलता हूं, I love you, इस I love you को न, अपने पास रख, कहीं और कामा जाएगा, और मुझे ज़्याद अबर की सारी फालतू चीज़े सीख रखी हैं तुने, लेकिन प्यार करना नहीं सीखा, ऐसा है, कि जदा भाव अगयरा मत था, और ये नक्रेव अगयरा मत दिखा मुझे, क्योंकि न, कमी लड़कियों की मुझे भी नहीं है, तो नहीं के पास जाना, और ये अपना I love you भी उनी में से किसी को दे दे अब ये दिल देव का है, तो रहा चलते हैं, किसी भी नड़की पे तो आ नहीं सकता, लेकिन एक बात याद रख हाथ से चूटी डोर और कटी पतन, इनकी ना तो कोई रहा होती है, ना कोई मन्सुर, और आज से ये डोर, मैं तेरे हाथ में देता हूँ, तुझे कबूल करना है, तो कबूल कर, और ना छोड़ दे ये सही में तुझ से प्यार करता है, इतना ही प्यार करने वाला होता ना, तो अकेले में बात करता, जब देखो किसी ने किसी को साथ में लेकर घुमता है, इतना भी नहीं पता, कि कोई लड़की अपने दिल की बात सबके सामने कैसे कहेगी, पर अब क्या करेगे तू, तू तो टेंशन मतले, डूर तो मेरे हाथ में है ना, और उससे क्या पता, कि इस बार बात माइन में नहीं, दिल पे लगी है, इस बार कम नहीं आता गया, बार बार बोलना पड़ेगा तुम लोगों को साव सफाई करने के लिए, और बाकी लोग कहा है, तफरी करने के लिए नहीं मैंने तुम लोगों को, अरे बाओ जी, क्यों सुबा सुबा रेल बना रखिये वसीम की, राम राम, कहा रहता है तू आजकल, कहा था ना तुझे, कि इन पाल्तू के जगडों से दूर रही हो, बाओ जी, अगर हम लोग इन जगडों से दूर रहेंगे, तो इन गरीब किसा अरवास के साथ आपको गाओं का प्रधान बनाया है, अब मुसीबत में हम लोग इनके काम नहीं आएंगे, तो कौन आएगा, तो मुझे बनाया है ना, मैं देख लूँगा, जो करना है वो मैं करूँगा, और तुझे इन गुंडों के साथ गुंडा होने की क्या जरूर थ इन कामों के लिए पढ़ाय लिखाया है क्या तुझे मैंने, बाओ जी, गंदे पानी से किसी की प्यास बुछती है क्या, अब उपर वाले ने कुछ सोस समझ के मुझ में ये काबिलियत दियोगी न, मैं तुझे बहस नहीं करना चाहता, इन लफणों को जोड़ अपने काम जंदे पे ध्यान दे और अपना सपना पूरा कर भेटा, मैं नहीं सपना नहीं जाराता ओजी, क्या बोला ये, कुछ नहीं वो कह रहे है कि सारा सपना पूरा कर, अचा अचा जो भी है, तो विजनौर जा और पेमंण ले कर आ, और श्राफा से जाना, जी वसीम, मैया, कहा ह वे सारा है सकना नहीं तब भी मरवाएगा क्या जब कर दो आप अमी हां अमी क्या हुआ यह लटर कब आया यह तो तीन चार दिनों से यह रखा हुआ है फिर मुझे बताया क्यों नहीं अरे बेटा मेरे तो दिमाग से ही उतर गया था पर तू इतना नाराज क्यों हो रही है ऐसा क्या है इसमें अमी यह पुलिस ट्रेंडिंग का अपॉइंटमेंट लटर है क्या अला का लाग लगश्कर है पर अमी कर के आखरी तारीख है हमें आच ही तैयारी करनी होगी तू खाना बना अबु मेरा अपॉइंटमेंट मेरान लटर आ गया है आज में बहुत खुष हूं बहुत-बहुत मुभारक हु gemacht है बहँत-ब़ु बहयाहिए वो फारुप ने मुझे फिर से छेड़ा उस मुबाइल चौप वाले ने हां भाईया तू घर चल में आ रहा हु अबी फीक है अपना ख्याल रखना बीटा जी अब्बी और आप दोनों भी अपना ख्याल रखेगा अपने खेया लखना और अमें भूल मत जाना जी अब्बू, चलती हूँ अरे भारू भाई को मार दिया रहे मार दिया भारू भाई को जनाव वो अक्रम और हमाना है कुछ पास दरोरी है आपसे मेंना चाहते है असलाम अलेक। बेढ़िया सब खेरियत खेरियत ही है भाई जान पर हुआ ये के जाटों के दो लोगों ने हमारे लड़के को मार दिया फिर गर्मा गर्मी में हमारे लोगों ने उन लोगों को मार दिया इस मामले में हमारे विरादरी के कुछ लोग भी अंदर हुए है जनाव बस कैसे भी करके भाई जान अपने लोगों को बाहर निकल भाले इसमें हमारे बार्टी का क्या पायदा मीरा पूर्की सीट एकदम किलियर निकल रही है जनाब ये वोट अपनी तरफ करने का इससे बहतर मौका फिर हाथ नहीं लगेगा जनाब बिल्कुल सही कह रहे हैं जनाब ये हैं सब अपने वाली है हाँ भाई जान सब अपने ही है अलो जी जे खान साब पता ही है कैसे याद किया जनाब एक छोटा सा काम था आपके लिए कुछ मना है क्या जनाब आपके एसपी साब ने हमारे कुछ आदमियों को हिरासत में ले रखा है अच्छा तो आपसे दरखास है कि जल से जल्द उने रहा कर दे और एक गुजारिश है ये एसपी का कहीं और तबादला कर दीजे आप बेफिकर रहे है खान साब आपके गाम हो जाएगा सर एक बास समझ में ना रही हमारे जिन लड़कों ने उस लड़के को मारा उन्हें तो भाई मार डाला जिनका दोश्ता उन्हें सजा मिल गई लेकिन उन दोनों को जिन लोगों ने मारा उन्हें सजा कैसे मिलेगी ये तो मैं भी नहीं बता सकता वैसे भी ये काम खाकी का है खाकी को करने दो खाकी का काम खाकी करे तो ठीक है लेकिन लगता है खाकी का काम सफेद खादी कर रही है जिन लोगों को आपने रम्य हाथों पकड़ा था उनको तो छोड़ दिया और उल्टे आप हमारे लोगों वो परिशान कर रहे हैं तुम मुझे कानून मा सिखाओ, पुलिस अपने तौर तरीके से काम करती है, समझे? वैसे भी तुम लोग अगर अपना भला चाहते हो, तो यहां से निकल जाओ, परना एक एक को जेल भेज़ दूगा, चलो यहां से! अरे, देखते हैं किस-किस को जेल भेज़ोगे तुम? चलो! सही का आपने, यह तो पुलिस या दादागिरी है, अब तो यह बिल्कुल नहीं चलेगे! ऐसे तो नहीं चलेगा! ना, ना, बिल्कुल नहीं! देखो, अब ऐसे काम नहीं चलेगा! एक ए रात में D.O.M.R.S.P. का तबादला और उनके लोगों को छोड़ देना? यह एक सोची समझी साजिश है! अब हमें अपने सभी भाईयों को इखठा करके आंदोलन करना होगा! तब ही हमें नयाय मिल सकेगा! और असली गुनेगारों को सजा मिल सकेगी! परना यह लोग, यह लोग बेगुनाओ लोगों को परिशान करते रहेंगे! अब तो हमें इस सिस्टम के खिलाब महा पंचायत करनी ही होगी! इसके इलावा कोई रास्ता ही नहीं है! महा पंचायत हो रही है, जनाब! सिर्फ जाठी नहीं! बाकी जाती के लोग भी पहुँच रहे है! महा पंचायत हो रही है! यानि कि भारूत का धेर इकठा हो रहा है! फूक दो चिंगारी! इलेक्शन से पहले ऐसा माहूल अल्ला की सौगात है! हाँ लेकिन इस काम के लिए अपने आदमियों को मत लगाना! जोदा सिंग को फोन करो! चिंता ना करो जनाम! समझ लो काम हो गया! बाप्पू? बाप्पू? या है वो रिपोर्टर नदीम? हाँ मैं करता हूँ फोन भाई करता हूँ! आदा भाई जी! पुछ काम था भाई जी! महा पंचायत की वीडियो बना के दे मुझे! अरा दस मिन्ट का काम है! ठीक है भाई जी! मैं करता हूँ! बड़ी हजिल्या बना के वीडियो! बना भाई जी! साथ तारिक को जाटतों की महा पंचायत है! तुझे अपने लॉन्डों के साथ उसमें शामिल होना है! और यह जो गया है न सुलिमान का लंदा! रिपोर्टर! इसे उड़ाना है! और काम ऐसा होना चाहिए ऐसा लगे के जट्टों ने मार दिया! ठीक है भाई जी! चल! हरहां महादे! हरहां महादे! भाईयों अब पाणी सर से उपर चला गया है! वोटों के लालची कुछ नेताओं के बहकावे में आकर बड़ी घर भी चड़ गई है इने! अगर अब हमने इनका जवाब नहीं दिया तो यह हमें चैन से नहीं जीनी देंगए! जोने जाइन का साथ दे रहे हैं, वो भी कहन ठोल कर सुझ ले! सोते हुए जाज को छेड़ना, मौत को बुलाना है! अगर हमें हत्यान खा दिया है, चंटी आने वाले नहीं से भी जाज रटेंगे! ऐसी हलत में जब पुलिस मुझाज़न दोनों इनी का साथ दे रहे हैं, तो हमें अपना बदला सेम लेना होगा, फून का बदला खुश चलेंगे! रहे हैं और तस सुच कि आखीं है, की आखीं खींड़ने! आखनी जाटुक्त, ध courtroom में जंद सबांते हैं को से दोलागे । बोल बाइजी काम तो हो गया है लेकिन वो एम सिंग के बेटे देव ने रिपोर्टर को मारते हुए देख लिया है एक काम करियो फिर जब तक मैं तुझा फोन ना करूं तो किसी को नजर मत आई हो हाँ हाँ ठीक है भाई जी यह महा पंचात में जरूर किसी साज़िश को अंचान देने वाले हैं इस बुल्की जमीन और मिक्टी पर जितना हग वो जताते हैं उतना ही हग हमारा भी हमने भी जंग आजादी में अपना भुबाहाया हमने भी अंग्रेजों की लाठिया गोलिया खाई हैं जारा है पक्टी पक्टी अल्लावाद क्या हुआ जो हमारी तादाद कम है तारी कवा है जब भी खौम पर कोई बसी बताई है जब भी एमान वालों पर कोई खत्रा मन रहाया है खैबी ताफ्टों ने हमारी मदद की है खैबी ताफ्टों ने हमारी मदद की है अगर वो सोच रहे हैं कि हमें डरा देंगे तो घलत फहमी में ना रहे हीद का जवाब पत्थर से बिलेगा गौली के जवाब पे गौली मिलेगी अगर वो हमारे एक आत्मी को मारेंगे तो हम उनकी दसलाशे बिछा देंगे आयोग जवाब पत्थर से बिलेगे आयोग जटो ने महापंचायत में हमारे पंच्छे अग्में उको मार दिया है और वो इसी तरह पढ़े चले आ रहे हैं निकालो अपने कट्चे दल्वार और काट डालो जित्मे काट सकते हो आयोग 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 पीछे ले तेरेको दिखाई निदेता क्या अरे तुनाई निदेरा क्या पीछे लेख्टर लपता है तुआ अशे नहीं मानेगा जरे आयोग आयोग ठन्योग आयोग आयोग जर्ग आपनम अर्भान आयोग आयोग क्व道理 है वो क्वार जाए आप लोग अंदर आई इसे आइने अपने घर जाए कबान का में महा पंचाज से लौडरे जार से समुधाय के लोगों पंचाने वा हमला हुआ है सूत्रों के मताबिक इस समले का कारण महा पंचायत में एक उन रिपोर्टर की हत्या को माना जा रहा है भड़किन इंसा में कई लोगों की मौत हो गई साथ इंकई गाड़ियों को आपके हवाले कर दिया गया पुलिस के मताबिक इस से चिंता जानक बनी हुई है और प्रशासन किसे भी हालाग से निपटने के लिए तयार है सारा का फोन है हेलो हलो अमी कैसी है आप और ये क्या हो रहा है वहां मत पूछ बेटी यहां पर बहुत ही बुरा हाल है सब लोग अपने घर में छुप कर बैठे हैं अमी अब्बू कैसे हैं तू चिंता मत कर वो ठीक है ओके चरू आप अपना खयाल रखना खोदा हाफिस जोधा सिंग जतना जल्दी हो सके हतियार पहुचा दो उनकी पस्ती में और अगर महर ठंडा होता दिखे तो अपने याद में लगा दो दोनों तरप से कल सुबा तक मीडियो और सिस्टम में हाय तवबा मत जानी चाहिए समझे तुम किल्कुं बोरी तरीके से मारा है बता तिल्लू के फोन में यह वीडियो तो पक्का औरो के फोन में भी आई होगी यह पका दंगे भढकानी की साजिश की गई है ध्यान से देख जो असली मडर हुआ था वो रोड़ पे हुआ था राइट हाइड यह देख यह किसी का परस्न अधियार पोचा दिया है वस्ते मैं कोज भी बचानानी चाहिए करीक में एंगे और वेल शुक्सान अधिया कू! अटको! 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 कर लुञगां, कर शीर हो. खार, कर दूख हैं. आतराँ कर! खार, कर दोmetics., कर दूख! अच्छा, आतराँ कर दो! ही कि अ ऑधा है इस अ ही तुम हमारी आपी होकर मिलोगों का साथ दे रहे हो In लोगों को हम ही तकलीफ है टेश को बचारा है इन हेवानों को खर्भ करना होगा तुम हमारे रास्दे से और चौ़ नह अब वर्न अबै चौप अगर ये लोग हेवान हैं तो तुम लोग कौन हो देश की फिकर करने वालों के हाथों मेहतियार पॉर्डर पैचे लगते हैं लाकि इस तरह गली और महलों में देश की तरकी अमन और शांती में होती है इस तरह गली महलों में मारकाट करने में नहीं अपना भासन बंगर और ह झाल जयाल जया वोब के लोगाना बढ़ा ठीस ने सुड़ेगे या अरो जाए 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 गोचाए जाए एजा जाए सलीम पबलु खोड़ो दिखाए जाए चलो एक कदाम आगे मत बढ़ना बढ़ना खुदा के बास्ते हमें छोड़ दो बिटा आप लोग भुगराईये मत हम लोग यह आपकी मदब करने आया है आप लोग हमारे साथ चलिए और सारा क्राएं सारा तो आप पुलिस ट्रेलिक लिए गई है ठीक है अब हमारे साथ चलिए चलिए बिलू तुम लोगे काम करो तुम लोग ध्यान से इंको खर लेके जाओ बेजा के वसीम को देखके आता हो संबल के जे भाईया जे बोलिये वह मुच्छवडा चोदरिया है ना गणे पेर उठा रहा है स्याना यह सही मोगा है पटका दो जो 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 हो सब जो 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 छोडिये इन हत्यारों को तुम लोगे काम करो तुम लोग इधर देखो मैं उदर वसीम को देखता हूँ जालो एहान एहान वसीम ए भाई एहान का कुछ पता लगा वो कही नहीं मिल रहा तुटेशन मतले लोगे वाई है वाई मैंने भावी को फेस्तिया देख सब्सके बढं़ ऑख भाई मैंने ताप्स घंडा है और वेशनी आ होगा अमको जाके उदर देख भाई जाके तुम इस बहुता हूँ लिगान एपन एपन कि एपन एपन कि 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 अङवाय मुल लगाय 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 झाल, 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 झाल झाल, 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 झा आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए पुटाल जी निकालो इन गद्दारों को बाहर, आज इने हम छोड़ेंगे नहीं इन लोगों ने हमारे लोगों को गाजर मूली के तरह काटा है और आपने इन अपने घर में पनादे रखी है, निकालो बाहर लोतिक हो रहा है मैं चानता हूँ पर मैंने अपने होश नहीं खोई है पर ये पागनपन क्यों? अरे जिन लोगों ने दंगा फसाद शुरू किया वो हिंदू मुस्लिम की शकल में गुंडे थे, बदमाश थे उनका ना कोई धरम, ना इमान, ना इंसानियत अरे कल तक जिनके साथ उठते बैठते थे, हस्ते खेलते थे आज ऐसा क्या हो गया कि हम एक दूसरे को मारने पर उतारू हो गए क्यों भूल जाते हो के इसी याग की आच में कुछ नेता अपनी रोटिया सेख रहे होंगे और हम एक दूसरे से नजर मिलाते हुए भी शर्माएंगे प्रशासन ने अभीता कर्फ्यू में कोईड ही लही लिए है जगे जगे पर सुरक्षा कर्फी और पुलिस को तैराम किया गया है प्रशासन का दावा है कि कुछी दिरों में सब कुछ सावाने हो जाएगा करे की भी तो कैसे वाकि जुदा सेंग जी आपका काम तारिफ ही काबिल है आप जैसी दबंग शक्षियत की तो पार्टी को हमेशा जरूरत रहती है अरे इलेक्षन का पूरा दारो मदार आप जैसे लोगों के कंधों पर तो है पर एक दिक्कत है कि हमारे कुछ आद्मियों को पुलिस ने गिरिफ्तार कर रखा है उन्हें आप बाहर निकल वाओ आप चिंता ना करे अरे मेडिया वालों के लिए और आवाम के लिए कुछ लोगों को गिरिफ्तार तो करना ही पड़ता है कुछ लोग ऐसे हैं जिना हमारी करतुतों की भनक लग गई है वो आप हम पे छोड़िए आप सिर्फ नाम बताइए एंकांटर ही करवा देते हैं क्यों खास अब बिल्कुल सही बात है उसको मार के किसी को क्या मिला है सब खत्म हो गया देवाई सब खत्म हो गया अरदान जी हम आपके बेटे को करवतार करने आये क्यों क्या किया है मेरे बेटे ने दंगा भड़काया उसने आपको पता है कितने मासुमों की जाने कहीं है हमार पास सबूत है और गवा भी तीन साल तक जमानत ना मिलेगी उसको अच्छी तरह से वाकिफ है हम कि कैसे हैं आपके गवा और कैसे हैं सबूत तुम कोड़ो मैं वो हूँ जिसकी जिन्दगी उस खुदा के बंदे ने बचाई है जिसे आप गिरफ्तार करने आये है जिन्दगी बचे गई है तो इसका फायदा उठा लो यहां भीज में पढ़कर क्यों फिर से जान दाव पे लगा रहे हो हैं पड़ो हमें अपने ट्यूडी करने दो ड्यूटी जब ड्यूटी निभानी थी तो आप खमोशी से तमाचा देखते रहे लोगों के घर जल रहे थे मासूमों को मरा जा रहा था और आटों में जुल्म ढाया जा रहा था कहा गई थी उस वक्त आपकी ड्यूटी माफ कीजी जनाब दंगाईयों से बड़े गुनागार आप है अरे परधान जी ये फालतू का ड्रामा सुने नहीं आए हूं मैं आखरी बार ताकीद कर रहा हूं आपको हमारे रास्तों से हड़ जाओ खुदा के लिए आपने क्यों यहां से यही तो राठोर चाहता है दरोगा साब कुछ तो वफादारी करो इस वर्दी की और जाके ग्रिफतार कीजिए उस जोद्दा सिंग को जिसने आपको नपुनसक बना रखा है वफादारी कुट्थों की अमानत होती है दरोगा राठोर कुट्था नहीं है आखरी बार ताकीद कर रहा हम आपको हमारे रास्ते से हड़ जाओ वर्ना कर्फ्यू में अभी ढील दी गई है पूरी तरह से खतम नहीं हो आए देव, समझने की कोशिश कर भाई राठोर तुझे फसाना चाहता है लेकिन अगर हम लोग यहां से इस समय भागे तो कानून की नजरों में हमेशा के लिए मुझरिम बन जाएंगे देव, जोश से नहीं होच से कामले भाई तुमनों निकलो यह से, जाओ इधर से देव, यह लोग सही कह रहे है इस वक्त मैं यह से निकलना चाहिए मा का देहन रखो हादेव, तू जा सुन बेटा किरफतार कर लो इन सबको पगड़ लो यह जो कहा ले आए दू इस वक्त इस सही जगा नहीं मिलेगी चल, अंदर चल ठीक है तो यह है तेरी सबसे अच्छे जगा इसको साफ कौन करेगा बबलू, टेंशन मत लेया रामुका का है न रामुका का? हाँ वो किदेर है? तू है न शहला आजाए अजाए राम, राम सिरकर बहुत खुछ हो रहोगा तू अच्छा घासा मौका खो दिया ना तूने खाब देखता है कमिस्नर बनने के और कर्टूते करता है ऐसी के अच्छा तो ना के तू चोधा सिंग की जुत्ती सुंगते-सुंगते ये खाकी सुंगने लगा कैसा जुल्म कर रहो सरकार? आप खाकी सुंगने की बात कर रहो अरे जब से आपका दियावा चस्रा चश्मा चड़ा रख Glad बहूल जुगा हूँ फुरा का पुरा गाउं एक हो गया है तूझ कर लिया होता है घोली चला देता दो चार को बिछा लेता गल्ती हो गई सरकार माफ कर देजे लग रहे तो कहां चलेगे नाग लोग मैं तेरा कुसूर निया राठोर जिस कुत्ते को दू मिलाने कादत पड़ जावे वा काटना भूल जावे अब तो हमें कुछ करना पड़ेगा बाप्पू अगर हमें सब कुछ करना है तो इसे क्यों पाल रखा हमने मुझे तो पस इंत कि ये जमानत का लोली पॉप हमें मद्देर आठोर आप बेफिकर रहो सनी भईया इस बार उसके दोस्ती मुझे उस तक पहुचावेंगे और अपकी बार अगर कोई गलती करी न तो तो जानता है जोदा सिंग तिर साथ क्या करेगा कोई दिक्कत ना है सरकार कोई दिक्कत तमाम कोशिशों के बाद भी इंस्पेक्टर आठोर देव को पकड़ने में नाकाम्याब रहा करप्ट सिस्टम ने कानून की नजर में एक रेंज शूटर को हत्यारा बना दिया गरीबों प्रिवितों को इंसाफ दिलाने के मकसद से देव एक गुम नाम संगठन बनाने में चुट गया। उसके निशाने पर थे वो सफेद पोश जिनके दामन सैकरों गुणाहों से रगय हुए थे। लेकिन कानून की नजर में वो बेदाग थे। काला धन जमा करने वाले पापियों को देव और उसके साथियों ने अपना निशाना बनाया। और इस तरह देव और उसके दोस्त एक गुम नाम ग्रह के रूप में छाग है। कि अच्छु नहीं भीगाड सकता है। अबे लंगले गणिर गया हटजया। देखता नहीं है क्या। है। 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 अचलो का अचलो के अ! मैं चलो का जिडिए जा? अमने मेल हुआई अन्हें सुईचो अन्हें जब कर भाई अबन कर भाई तुझे नहीं बोला तुम लोग जानते नहीं हो, तुम लोग अच्छा नहीं कर रहे हो नेता जी, हमें क्या मीडिया वाला समझाए क्या, कुछ भी बोलोगे और मान लेंगे हमारे नेता जी को सरकारी खड़्चे पे हेलिकॉप्टर पे घुमने का बड़ा शोक है जर्भा पैट्रो लाओ और डालो इनके इंजन में पैट्रोल नहीं, मुझे माप कर दो, इसा मद करो पैट्रोल नहीं तब इसा मद कर, श्लाम मुझे चाने ठाब हाँ अपाफ करो अपाफ दो लुड़ ने रशे करें अपने कि पुछक्त नहीं आफ लग्त։ देंकि मुझे कुछ मत करने सब आता हूं पुछक्त आता हूं प्सारी इनफोरमेशन देने के लिए दोसर देने के बाद छोड़ दोगे न मुझे नेता जी आपका भाशन पसंद आया तो ज़रूर छोड़ देंगे ज्यानेश्वत तिवारी और आलम खान के कहने पर दंगे भड़काने का काम किया है और इसमें हमारा साथ जोधा सिंग उनका बेटा सनी और इंस्पेक्टर राठोड ने दिया है जोधा सिंग ने महापंचायत में दंगा भड़काने के लिए मुस्लिम रिपोर्टर की हत्या करवाई थी और इस काम में हम तीनों भी शामिल थे आलम खान रह्मान और जोधा सिंग राठोड के जरीए तुम और तुम्हारे दोस्तों का एंकाउंटर करवाना चाहते थे मैं क्या सोच रहूं भाई अपने पापा से बात करता हूं एड़ुकेट है कोई ना कोई जुका निकाल लेंगे वो ठीक है पर मुझे क्या लगता है कि राठोर इतनी आसानी से छोड़ेगा नी भाई सही बुल रहा है यार राठोर की नजर हम पे पढ़ जुग है पता नहीं साड़क नहीं करेगा क्या है ना ऐसे कानून से लड़ना इतना असान नहीं होता है इसके लिए प्रॉपर प्रानिंग की ज़र्वत होती है और उसके लिए टाइम भी लगता है और मुझे ऐसा लगता है कि तब तक सरकार को यह ऐसा ओफिसर जरूर ढून लेगी जो सरकार के नमक का कर्द सरकार को यह अदा करेगा क्या देख रही हो अम्मी देख रही हूं जैसे जननत मेरे सामने खाकी वर्दी पहन कर खड़ी हो गई है हो अम्मी अम्मी अबू कहा है अरे मरी पिटिया आखिर अफसर बली गई मुभारक हो जानती हो पूरे खांदान में तुप पहली पुलिस वाली हो कितना फखर की बात है जी हाँ अब तुम यही रहोगी ना नहीं अबू मुझे गावर्मेंट की तरफ से क्वार्टर मिला है अब हम सब वही रहेंगे हाँ हाँ अब वही रहेंगे ये जगा महफूज नहीं है पर ये सब हुआ कैसे ये सब दंगों की सौगाते हैं बेटी अल्रा का शुक्र है कि प्रधान भीम सिंग का बेटा देव खुदा का फरष्टा बनकर रहन वक्त पर पहुंच गया हाँ बेटी और अपनी जान की परवा किये बिना उसने हमारी हफाज़त की वरना आज हम जिन्दा नहीं होते मैं सम्मी और उसका सिला उसको ये मिला कि पुलीस वाले और जोधा सिंग उसकी जिन्दगी को जहनुब बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे बेटा अगर हो सके तो उसकी मदद करना आप फिक्र मत कीजी अबू मैं उसे कुछ होने नहीं दूँगी नमस्ते ताउ जी नमस्ते मेरा नाम सारा खां है रफीक खान की बेटी हूँ अच्छा अच्छा रफीक भाई आओ आओ बैठो उन्होंने बताया था तुमारे बारे में कि बेटी पुलिस अफसर बनने गई है बड़ी खुशी हुई सुनके जी हाँ आपकी दूआ से बन गई ओफिसर इसी डिस्ट्रिक की एसपी बन कर आए हूँ बधाई हो बेटी पर ये मत बोल कि हमारे दूआ से बनी है क्योंकि अगर हमारी दूआ में इतना असर होता तो आज मेरा बेटा बेकसूर होतो है भी मुझिरमों की तरह चुपता ना फिरता पता नहीं बेटा जोदा सिंग मेरे बेटे से किस जनम की दुश्मनी निकाल रहा है आप विक्र मत कीजी सब ठीक हो जाएगा आपको तो पता होगा कि देव कहां है नहीं हम तो उसकी शकल देखने के लिए भी दरस गये क्योंकि मिलने के तो पुलिस ने सारे रास्ते ही बंद कर रखे हैं दंगे बढ़काने से लेकर लूट, टकैती यहां तक की हवलदार की हत्यागारों भी मेरे बेटे पर लगा रखा है अब पता नहीं किसमत में कब मिलना लखाया उसे आप मायूस मत हो ये मैं जल्द से जल्द देव को सही सलामत घर वापस लेकर आऊंगी चलती हूँ अरे बेटा रुको, चाही तो फीते जाओ फिर कभी चलती हूँ ये दंगे की फाइल है? जी मेड़ा क्या है ये? ये एक ही दिन में चार-चार जगर देव मलिक की कंप्लेंट क्यों है? मैड़म, उपर से ओडर था उपर से ओडर था तो कुछ भी करोगे किसी भी बेकसूर को अरेस्ट कर लोगे इतना बड़ा दंगा हो क्या उसके लिए तो कुछ नहीं कर पाए यही है आप लोगों की ड्यूटी अब आगे क्या करना है? मैं देखेंगे हम जलो, बहुत निगलो नो वो कौन है यार हलो तुछ एगू राठोट भाइजी राम-राम यह पता हमारा ट्रक किसने पगड़ा बाई जी वो नई S.P.I. ना उसना नागम तुम करक्या है। मैं तो अब डुडी हुँ जी बिवारी का बहाना करके। अच्छा। हाँ आप जरा समल कि रहना अच्छा। अच्छा। राम राम बाई जी कॉन है? चोड यार तु पैग वना मैडम जी ये सरकार ने फोन आपको काय के लिए दिया हुआ है। जन्ता की प्रॉब्लम सुनने के लिए। पर आपने तो मेरा फोन उठाया ही जी। मैं जन्ता की रक्षक हूँ। जन्ता की बातें सुनती हूँ। तुम जैसे गुंडों की बक्वास नहीं। मैडम जी आप यहां नहीं हूँ। जानती हूँ यह आप मुझे। जान जाओ गया इसता इसता। मैं यह भी जानती हूँ तुम फोन क्यूं कर रहे थे। यहां क्यूं आए हो मैं सब जानती हूँ। तुम्हारा सारा काला चिठा मेरे पास है। तुम्हें 24 घंडे का वक देती हूँ। थोड़ा सबर कर लेती हूँ। लगता है नौकरी, फसंद नहीं आई आपको। ऐसे भौकता है जैसे मेरी नौकरी इसके हाथ की जागीर है। जैसे मुझे भीक में मिली हो। अगर यह 24 सेकंड के अंदर यहां से नहीं जाता। तो ले जाकर अंदर ठोक दो। चल बापू। चली। हाँ, चल। अच्छा मेडम जी, हमें तो ऐसे भी बहुत जल्दी है। चलो। हलो। हलो। मेडम जी, गुड मॉर्णिं। जी लोगों ने नेता लोगों का पारण किया था। उन लड़कों का पता चल गया है। कहां है वो लोग। जंगल वाले रौट पे उरान अश्यों मंदीने वहा। ओके, तुम लोग तैयार रहो। मैं पहुच रही हूँ। जी। जी। बबलू, तुम लोग यह थान रखो। खुछ भी हो तो बताओ मुझे, ठीक है। आता हूँ। अरे बबलू, समाल के। अरे यह लेके जाना यार, कहा माएगा। इधर कहा जोरूत है यार इसकी। अलर्ड जब तक मैं नहीं बोलती, तब तक सामने मत आना। परना वो लोग भाग जाएंगे। कैसा है तू? अच्छा हूँ भया। अच्छा सुन। कुछ पैसे लाया हूँ, समाल के रख। ज़रूत पड़े तो और मांग लेना। भया, आपकलो इधर से मैने पुलिस को आते हुए देखा है। पहले तुझा। अभी यह कौन है। अरे इतने वीराने में अकेली लड़की। अभी प्राचीन मंदिर है यार। यहां पूजा करने से मनते पूरी होती है। तो आई हो कोई अपनी मनते पूरी कराने के लिए। अच्छा ऐसा करो। तुम लोग इधर नजर रखो। मैं उधर देखता हूँ। हाह अच्छाल रुप चाओ रुप चाओ अरना कोली अक्छाओ सारा देव तुम देव मुझे नहीं पता था के तुम हो नहीं सारा मुझे कुछ नहीं होगा तुम गैंक से कैसे बन गए बना नहीं बना दिया गया देव मुझ पर भरोसा रखो अपने आपको सरेंडर कर दो मैं वादा करती हूं तुमसे तुम्हारी साथ जो नाइंसाफ ही हुई है मैं उसका इंसाफ करूंगी इंसाफ दिलाना तो जाके उनको दिलाओ जो इस दंगे का शिखार हुए हैं वो भयानक मंजर आज भी मेरी आखों के सामने आ जाता है जहां प्लानिंग एक आदमी करता है और जाने हजारों बेगुनाव के चली जाती हैं इन गुनेगारों का ना तो कोई धरम होता है और जाता हुए मजब नहीं देव मेरी बात सुनों नहीं सारा मुझे चलना होगा सर रुकिये क्यों मैडम ने मना किया है तुमारी मैडम अपने आपको समझतिक है राठोड है मेरे नाम राठोड ज्यादा चमक मार रही है उसने उतनी ड्यूटी ने की जुतने मैंने एंकाउंटर किये अड़े देव रुको कहा जा रहे हो अगर किस वक्त में हुआ तो फिर मिलेंगे देव रुक जाओ प्लीज अब मैंने रूप सकता हूं रुक जाओ देव पहली गोली फर्स के लिए चलानी पड़ी थी दूसरी मजबूरी में चलानी पड़ेगी जरूर चलाना सारा लेकिन इस बार गोली सीने पे चलाना तुम्हारे प्रमोशन के लिए काम आएगी दीप बिल्ली की मौसी कब तक खेर मुनावेगी अब देख थपड का अंचाम आप चल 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 दीवर खरीद चल पिस सारा खान यह सब क्या हो रहा है हमने आपको यहां पर लॉइन और समालने की रिस्पॉंसिबिलेटी दी थी मगर आप क्या कर रही है और यह अन्प्रेंड ओपरिशन आपके इस ओपरिशन की वज़े से हमारे एक जांबा सिपाई की जान चली गई है हाथ हाए मुजरिम को आपने छोड़ दिया जिस पर तीन नेताओं के अपरण का मुकदमा है सर ऑफिसर की जान इसले गई क्योंकि इसने मेरा ओडर फॉलो नहीं किया था मैं तुम्हारी बात को तब अगरी कर लेता अगर तुमने असली मुजरिम को सलाखों के पीछे बंद कर दिया होता तुम्हारा ये इन डिसिब्लिन बेहेवियर और लापरवाई की वज़े से मैं तुम्हें सस्पेंट कर रहा हूँ पर सर यू में लीव यार देव सारा को सस्पेंट कर दिया है यार क्या? क्या बात कर रहा है यार? ये देख, न्यूज में आ रहा है सारा के साथ ये बिल्कुल भी अच्छ है नहीं हुआ यार वो हमारी वज़े से सस्पेंड हुई है अब सारा से मिलना ज़रूरी है जोधा सिंग ने महा पंचायत में दंगा भलकाने के लिए मुस्लिम इंपूर्डर के खंदिया करवाई थी देखा ये होता है तुम्हारे सिस्टम में राजनिती के नाम पर नया करने वालों को जड़ से उखाड़ने का फैसला किया है हमने ये बदले की बात नहीं है बल्कि एक आंदोलन है तुम जानती हो बॉर्डर से आने वाले आतंगवादियों से भी ज़ादा खतरना के ये नेता लोग कभी कभी नयाय के लिए भी हत्यार उठाने पड़ते हैं खुनी लुटेरों को माफी मिलती है इसलिए देश उन जैसे लोगों से भरा हुआ है ऐसा तुम लोगों को लगता है तो दो दिन के अंदर अंदर ये लोग जमानत पर भार आ जाएंगे सबसे पहले तुम्हारी रीजॉनिंग के बारे में कुछ सोचना पड़ेगा इतनी चल्दी ये सब होगा कैसे देव इतनी महबब तो की है ना तुमसे तुम मुझ पर बरोसा रखो तुम सिर्फ मेरे दिमाग से चलो सब ठीक हो जाएगा तुम ये पेंडराइव लो इसके अंदर सब कुछ है पर मैं तुम्हे कानून हाथ में नहीं लेने दे सकती देव कौन कम वक्त कानून को हाथ में लेना चाहता है ऐसे गुनेगारों को सदा देके हम कानून की मदद कर रहे हैं पर ये बात तुम भी जानती हो हमें पता है तुम्हारा निशाना अभी भी पक्का है हमें ले हमें हमें ले बात तुम्हारा निशाना तुम्हारा उतका है laut ले चाहनेघफया है बातलब के ंमें है वे अपका है Lights घुम्हा पूदर स्मीय बाई मैंने क्या क्या है वो ही तो जानना है चल यह जो बताएगा उससे कहीं जानते हैं और जो इससे पता करना है वो इतनी असानी से नहीं बताएगा हड़ी पसली तोड़ देते हैं मौस से बतर जिंदगी बना देंगे इसकी तब तो यह बताएगा यही तुम्हें करना नहीं चाहता जब तक जोदा सिंग और आलम खान जैसी गंदगी समाज में मौजूद हैं ऐसे मच्छर तो पैदा होते रहेंगे इन्हें मारने से कुछ नहीं बदलने वाला हाँ लेकिन यह जरिया ज़रूर बनेगा गंदी साफ करने का अजी नाम में क्या रखा है और वैसे भी हमारे मुझफर नगर में नाम से ज़ादा काम इंपॉर्टेंट होता है यह सही बात पूछी आपने सुनाया हली में स्पी सारा खान को सस्पेंट कर दिया गया है और इसके पीछे काफी लोगों का हाथ था मैं चाहता हूँ कि आप उसको दुबारा पॉइंट कर दीजिए देखिए यह सब मेरे हाथ में नहीं है मैं यह नहीं कर सकता अचा ठीक है वैसे आप एक बात बताएए कि जब आप किसी को सस्पेंट करा सकते हैं तो सेरियो पॉइंट कर नहीं करा सकते खेर छोड़िए यह सब बातों को आपके लिए एक डीवीडी भिचवाईए कौन से डीवीडी वो तो आप ही देखिएगा सोचेगा और फिर डिसीजन लीजेगा क्यूंकि मैं दुबारा क्वाल नहीं करूंगा क्याने सुथ तिवारी और आलम खान के कहने पर दंगे भड़काने का काम किया है कुछ दिनों पहले विवादों में घीरी सारा खान को वापस से न्यूक्त कर दिया गया है मैं आप लोगों को कोई लेक्चर नहीं देना चाहती हूं क्योंकि मुझे पता है कि उसका आप पर कोई खास असर पढ़ने वाला नहीं है पर मैं आप सब को एक वार्णिंग जरूर देना चाहूंगी कि जब तक वर्दी में हो तब तक वर्दी के होकर रहो पुलिस से बड़ी कोई ताकत नहीं है उन्हें ना किसी पॉलिटिशन की जूती चाटने की जरूरत है और ना किसी माफिया से डरने की मैं बस आप लोगों से इतना चाहती हूं कि कोई भी शरीफ इंसान पुलिस स्टेशन आने से ना डरे अरे आप खामखा डर रहे हैं हम जैसे बदनाम लोगों की राजनीती में हमेशा डिमांड रहती है समझें आप आप लोगों को जितनी राजनीती खेलनी थी खेल ली अब बची राजनीती जेल में बैठ कर खेलना अरेस्ट करो इन लोगों को इस वक्ति सबसे बड़ी कबर आपको बता दे एस पी सारा खान ने तीन नेताओं को गरफतार किया है सारा खान के मताबिक इन तीनों नेताओं पर दंगों में शामिल होने का आरोप है अब देखना यह है कि इन दंगों में कौन कौन से और नेताओं शामिल है एस पी सारा खान को जोधा सिंग और सनी के खलाब सुबूत मिले हैं अब हमें उनकी कोई जरूरत नहीं है उनकी गरफतारी कभी भी हो सकती है उनसे दूरी बनाये रखने में अकलमंदी है नहीं तो वो हमें भी ले डूबेंगे त्रिपाटी जी आपने अपने पार्टी की तरफ से जोधा सिंग के बेटी सनी को उसी के खेत्र से सीट देने का वादा किया है उस वादे का क्या होगा वो हमारी मजबूरी थी इस खेत्र के लोग जोधा सिंग और उसके बेटे पर बहुत गुसा है ऐसे हालात में ऐसे लोगों को सीट देते हैं तो पाटी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा देखिए सनी का जीतना नमुंकिन है माँ कैसी है तू कहां चला गया था तू कितनी चिंता हो रही थी तेरी तुझे तेरी माँ की कभी याद नहीं आती थी क्या बस कर माँ आ गया ना मैं अच्छा ये बता बाओ जी की दविएत कैसी है अब कमरे में चल मिल ले उनसे बाओ जी आ गया तू अब कैसी तविएत है आपकी क्या करेगा जानके मेरी थोर तू अपनी बता बाओ जी मैं जानता हूँ के आप उससे नराज है लेकिन मेरा कोई घलत इरादा नहीं था मैं तो वहाँ उन लोगों की मदद करने गया था और ये बात आप भी जानते हैं उन लोगों ने मुझे फाल तुमें फसा दिया मैंने सोचा था एक दिन तू नैशनल चैंपिन बनके मेरा सपना पूरा करेगा लेकिन सपना सपना ही रह गया बहुजी मैं आपकी सारी बाते समझ रहा हूं लेकिन जिस रस्ते पर मैं चल पड़ा हूं महां से मेरा पीछे मुढ़ना बहुत मुश्किल है मेरे कुछ काम अधुरे रह गए हैं उन्हें पूरा करते ही मैं आप दोनों के पास वापिस आ जाओंगा तब तक आप अपनी तवियत का ध्यान रखें अच्छा मा नहीं जाने दूंगी तुमे मैं नहीं जाने दूंगी इसे नहीं सावित्री जाने देशे रोक मत मुझे पूरा भरोसा अपने बेटे पे यह कोई गलत काम नहीं करेगा ध्यान रख अपना यह कोई पुमें यह कोई बेड़ा यह कोई प्यान रखें पुमें छोट्व्स्टिंट बड़ा क्या बात है? कोई बात नहीं है, बस ख़बर मिली थी कि इस बार आप इलेक्शन में सनी को ठीकट नहीं दे रहें तुम बात समझ नहीं रहे हो जोदा सिंग्ग, हाला तब पहले जैसे नहीं रहे, तुम दोनों की कभी भी गिरिफतारी हो सकती है गिरिफतारी? जोदा सिंग्गी? आप भूल रहे हैं, नेता जी, कि आपके कैने से हमने तंगे फेलाएं और ये बात पुलिस और जंता दोनों को पता चल जाएगी, फिर आप भी बच नहीं सकते तो तुम हमें धमका रहे हो आजी ना ना, मैं तो बस ये कह रहा था कि राजनिती में अगर हमारे जैसों को लेके आगबे चलोगे तो आखिर तक साथ निवाना पड़ेगा एक बात कान खोल कर सुन लो जोदा सेंग, तुम मेरा कुछ नहीं विगार सकते, पता है क्यों? क्योंकि हम एक नेता है और तुम एक गुंडे हो, हम चाहे कुछ भी करें जंता हमेशा अपना समर्थन नेता को ही देती है और यहीं जंता, मौका आने पर तुम्हारे जैसे गुंडे को सड़क के बीचो बीच, कुत्ते की तरह दोडा दोडा कर मार देगी आज के बाद, ना हम तुम्हें जानते हैं, ना तुम हमें अच्छा बिट्टू अब क्या है? कुछ नहीं आज के बाद, हमका भी मिलेंगे नहीं ना हाँ, ठीक है इंपोर्टेड है, मक्कन जैसे चलती है ठीक है पैसे लाए हो? हाँ, लाए हो ना यह लो अरे पैसे दियें, समान तो दो देव कहा है? नहीं बताँगा बतादे अच्छा हाँ, सलीम, निकला? निकला नहीं, आप निकलेगा उपर सलीम? तुझे समझाया था पहले माना नहीं सनी सनी अगर तुने कुछ सनी पटका दे अबलू अबलू अरू अरू यहां फिसे देगा शुरूगा विए अरू बने वाज सकते यह सकते सकते डिकला बेख केलिया है एकलोनों से एक किसे है किसे तुम्हे पूलना पढ़ाएगा क्या एक आपड़े क्या एक चल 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 तेरी भी तो बरात निकालनी है आज क्या है हाँ वस बाई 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 रुको इसके दम पर शेर बन रहा है तू अच्छा याई याई नह याँ याँ नह कर वो कर चुप आ याई अ अ ता llam बाई आई पोर्फ कि टूर्ण हाज सुम्ट टूर्ण फे लुट परस्तरक ऑन हो गाराओंग तरुड़ का हाटू आई आए लुट अर लुट हाटो और हम लुट हाट, लुट है। अर लुट हाट वत गहाट जाए। ज कर दो मैंठान से बढंने बार कर दो अ को凰 फुर्पीर बार快 ठार को efficient पार कि निया अ हॉड्जीर अ कर दो拉खिए अब से Φोटने में अंप पार का अ— एंप लो एंप एए कायर! जो धासिंग जब भी बंदोग उठाता है तो सामने वाले की जान लेता है पर आज तुझे बंदोग से न वारूगा तुझे ऐसी मौत दूगा के तुम मरने के लिए तरसेगा सनी हाँ बापू मर के लेको मर के लेको मर के लेको मर के लेको प्रवषवर कि लू कर दे दो के लानकार येली गो येली अटॉ। उन गाओ करता मेधार! के लू कर दो डव को cantाने! कर दो लू के लगा हु Kṛṣṇa Ka-d पेला fact कर दो कर दो keen गत आजी में गो unfष्ट लाह हुए बहुत खुन पिया साले ने हमारे यहां एक कहवत है जाट मरा तब जानी हो जब तेर्मा हो जा गाउं में से भीम सिंग की अउलाद कहता है साले यह तो किसी नौ मर्द की अउलाद है साला एक मर्किल क्या साला पठा गया साला बहुत जल्लादा पाफू अब अब ये तो फिर हो जाट अब कर आद है मेरे बब को बजारा मार सनी सनी गन नीचे कर नहीं तो मैं गोली चला दूंगी आखरी बार बोल रहे हूं गन नीचे कर सनी मार कुछशनी बिगार सकती है सनी गन नीचे कर मर सनी आखरी बार बोल रहे हूं गन नीचे कर सनी मार बाप बापव देव यह मुझसे क्या हो गया? अब जो होना था, वो तो हो गया सारा. तुम्हें कुछ नहीं होगा. प्रफ़ा अम्बिलेंस! जब जब गांधी और भगत सिंग के बलिदानों को छिंजोडो गए, तब तब देव जैसे युवा जन्म लेते रहेंगे, जो समाज में पहली बुराईयों के खिलाफ जंग लड़ते रहेंगे, वक्त और सियासत उन्हें मुझरिम बना देती है. आज हमें ये महसूस नहीं है, दर्द किसी की यादों का, क्यों आज भी हम खामोश खड़े हैं, देखने खेल दंगों का, इंसानियत को मार कर धर्म को बढ़ाने चले हैं हम, पर ना देखा उन आखों को, जिनकी पलकों पर छाय गम. फिर क्यों नफरत की आग में जुलसते हिंदू और मुसल्मान, है कौन सी वो ताकत वाले लोग, जो भटका कर दंगे करवाते हैं, खामोश नहीं है हिंदूस्तान, अब एलान ये हम करते हैं, सारे जहां से अच्छा, हिंदूस्तान हमारा.